हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग? देखें, इस अध्ययन की श्रृंखला में जिस टॉपिक पर हम लोग चर्चा करने जा रहे हैं, जैसा कि स्क्रीन पर भी दिखाई दे रहा है, latitudinal or regional distribution of temperature, अर्थात तापमान का अक्षांशीय या प्रादेशिक वितरण। तो यह जो वितरण है किसके संदर्भ में? पृथ्वी के संदर्भ में। संपूर्ण पृथ्वी के संदर्भ में हमें तापमान के वितरण को देखना है। और जैसे तापमान शब्दावली आती है, temperature टर्मिनोलॉजी हमारे पास आती है, तो यहाँ आप जान लें, पूर्व की क्लास में भी हम लोगों ने चर्चा की कि तापमान एक ऐसा प्राकृतिक तत्व है, बेसिकली जलवायु तत्व है, क्लाइमेटिक एलिमेंट है, जो हमारे संपूर्ण क्रियाकलाप को निर्धारित करता है। तापमान से ही हमें एनर्जी और ऊष्मा प्राप्त होती है, जिससे संपूर्ण प्राकृतिक जगत में क्रियाशीलता संपादित होती है। अगर तापमान की बात करें तो यहाँ पूरे पृथ्वी के ऊपर तापमान का अंतिमतम स्रोत क्या है? सूर्य है। तो सूर्य से जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन आ रहा है, कहने का मतलब विद्युत चुंबकीय विकिरण आ रहा है लघु तरंगों के रूप में, वही परिवर्तित होकर संपूर्ण क्रियाकलाप को संचालित करता है, प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से। तो यहाँ बात किसकी हो रही है? ग्लोब पर, इस संपूर्ण पृथ्वी के ऊपर तापमान के वितरण की बात हो रही है। तो हमें पता है कि कई कारक इसको क्या करते हैं, निर्धारित कर सकते हैं, अनेक कारक निर्धारित करते हैं। तो जब हम तापमान वितरण की बात करते हैं कि रीजनल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ temperature या latitudinal distribution of temperature की बात होती है पूरे ग्लोब के ऊपर, तो यहाँ कई परिस्थितियां हम देखते हैं। जो तापमान पृथ्वी पर आ रहा है, जैसा कि हम लोगों ने देखा कि इस पृथ्वी पर जो भी तापमान आ रहा है सूर्य से, उसका इक्यावन प्रतिशत धरातल लेती है, शेष चौदह प्रतिशत क्या है, वायुमंडल लेता है। और पुनः क्रियात्मक प्रक्रमों से गुजरते हुए, जो फंक्शनल प्रोसेस होता है उससे गुजरते हुए एक नियत समय के बाद यह तापमान जो ऊष्मा और ऊर्जा के रूप में पुनः अंतरिक्ष में उत्सर्जित कर दिया जाता है। तो जो तापमान हमारे पास आता है उसको सूर्यातप कहते हैं। और भू सतह से जो तापमान या भू भूमंडल से जो तापमान या इसके वायुमंडल से जो तापमान फिर से पुनरुत्सर्जित होकर बाह्य भाग में चला जाता है, अर्थात स्पेस में जाता है, तो उसे हम कहते हैं पार्थिव विकिरण या टेरेस्ट्रियल रेडिएशन। इसके इस संदर्भ में हम लोगों ने उष्मा बजट में भी चर्चा की, अन्य अन्य टॉपिक में भी चर्चा कर ली, लेकिन यहाँ पर पूरे पृथ्वी तापमान का वितरण एक समान नहीं है। एक समान क्यों नहीं है? तो इसके दो प्रमुख, अगर जितने भी कारक हैं, अगर इसको हम बांटने की कोशिश करते हैं पृथ्वी के संदर्भ में, तो दो प्रकार के कारक हैं, एक निरपेक्ष एक सापेक्ष। निरपेक्ष कारक का मतलब उसमें बहुत ज़्यादा विचलन नहीं है, वो पृथ्वी और सूर्य की सापेक्षिक स्थिति पर निर्भर है। जैसे पृथ्वी पृथ्वी क्या कर रही है, घूर्णन गति कर रही है, तो कहीं दिन कहीं रात। इसके बाद पृथ्वी सूर्य के चारों तरफ चक्कर लगा रही है, जिसको परिक्रमण कहा जाता है। तो परिभ्रमण रोटेटरी मोशन है और परिक्रमण क्या है, रेवोल्यूशनरी मोशन। तो हमें पता है कि लगभग एक लाख सात हजार किलोमीटर प्रति घंटा के वेग से पृथ्वी सूर्य के चारों तरफ घूमते हुए तीन सौ पैंसठ दिन में एक चक्कर लगाती है। तो इस परिस्थिति में कभी अपसौर की स्थिति होती है, कहीं उपसौर की, यानी एफेलियन एंड पेरीहेलियन की स्थिति होती है। कभी सूर्याताप अधिक आता है, कभी सूर्याताप कम आता है। और दूसरी ओर पृथ्वी जब घूर्णन गति कर रही है तो पृथ्वी भी अपने अक्ष पर साढ़े तेईस अंश क्या हुई, झुकी हुई है। Twenty three and half latitude क्या हुई है, ये झुकी हुई है, डिग्री झुकी हुई है। तो हर जगह तापमान की परिस्थिति ऐसी नहीं होती है। और रेवोल्यूशनरी पीरियड के कारण जो रेवोल्यूशनरी स्थिति है, कहने का मतलब जो परिक्रमण गति है, जो दीर्घवृत्ताकार कक्षा में सूर्य के चारों तरफ चक्कर लगा रही है, तो इस स्थिति में क्या हो रहा है कि सूर्य की जो सापेक्षिक स्थिति है, अगर एग्जैक्ट सापेक्षिक स्थिति देखा जाए तो साढ़े तेईस अंश उत्तर कर्क रेखा तक और साढ़े तेईस अंश दक्षिण अर्थात मकर रेखा के मध्य ही होती है, जिसको कहा जाता है सामान्य भाषा में हम लोग क्या बोलते हैं, सूर्य का उत्तरायण एवं दक्षिणायन, northward and southward movement of the sun. लेकिन वास्तव में सन का मूवमेंट नहीं होता, ये मूवमेंट किसकी है, पृथ्वी। पृथ्वी के मूवमेंट के कारण ये स्थिति बदलती रहती है, तो उस कारण भी सूर्यातप की मात्रा में कमी आती है। लेकिन संपूर्ण पृथ्वी की अगर हम बात करें तो इन निरपेक्ष कारकों के अतिरिक्त बहुत से ऐसे कारक हैं पृथ्वी के सतह पर और वायुमंडल में जो सूर्यातप की प्रवृत्ति को प्रभावित करते हैं। पहले आप देखो स्थल और जल का वितरण, तो हमारे यहाँ स्थल और जल का वितरण असमान है। उत्तरी गोलार्ध में नब्बे जितना भी स्थल है, कॉन्टिनेंट है उत्तरी विभाग भाग में, यानी उत्तरी गोलार्ध में नॉर्थ हेमिस्फीयर में लगभग नब्बे प्रतिशत स्थलखंड है और दस प्रतिशत जो स्थलखंड है वो कहाँ है, दक्षिणी गोलार्ध में है। उसी तरह से इसके विपरीत क्या हुआ, महासागरों का वितरण, अधिकतर महासागर कहाँ है, दक्षिणी गोलार्ध में, उत्तरी गोलार्ध में महासागर की स्थिति कम है। इसके साथ साथ इनमें स्थित भू आकृतियाँ, कहीं ऊंचे ऊंचे पर्वत हैं, कहीं पठार है, और इसके साथ साथ भूगर्भिक संरचनाएं, जैसे कहीं रेगिस्तानी क्षेत्र है तो कहीं पठारी है, कहाँ मैं कहीं मैदानी है। तो रेगिस्तानी क्षेत्रों में उष्मा कहा जाए कि एकदम उष्मा जो आती बड़ी तेजी से वो भाग गर्म होता है, तेजी से ठंडा हो जाता है, तो वहाँ पर हीट होल्डिंग कैपेसिटी मिनिमम होती है, इसलिए रेगिस्तान जल्दी गर्म होते हैं और जल्दी ठंडा हो जाते हैं। इसी तरह से जो आर्द्र मैदानी क्षेत्र है, ह्यूमिड प्लेन रीजन है, वहाँ पर आर्द्रता होल्डिंग कैपेसिटी यानी ह्यूमिडिटी होल्डिंग कैपेसिटी क्या होती है, ज़्यादा होती है। जैसे अगर भारत की बात करें तो जो हमारा तराई क्षेत्र है हिमालय के पर्वतपदी भाग में या पूर्वी उत्तर प्रदेश, बिहार, बंगाल, असम वाले क्षेत्र में क्या होती है, आर्द्रता ज़्यादा होती है, तो वहाँ पर हीट होल्डिंग कैपेसिटी उसकी ज़्यादा है। तो ये अनेक कारक उस तापमान के वितरण को क्या करते हैं, प्रभावित करते हैं। अब इस संदर्भ में अगर हम देखने की कोशिश करते हैं संपूर्ण पृथ्वी को, कि तापमान का वितरण कहाँ है, किस प्रकार से है, तो प्राचीन काल से विद्वानों ने क्या किया, अपने अपने मत प्रस्तुत किए, अपने अपने मत प्रस्तुत किए। लेकिन उन मतों से पहले एक सामान्य विवेचना हम देना चाह रहे हैं आपके सामने कि जब हम देखते हैं संपूर्ण पृथ्वी पर की स्थिति क्या है, तो देखें ये पृथ्वी है, हमने मान लिया ये एक सर्कल जो लिया हमने पृथ्वी, और ये क्या है, भूमध्य रेखा, ये भूमध्य रेखा यानी equator है या विषुवत रेखा, इसको क्या बोलते हैं, विषुवत रेखा है। अब यहाँ सामान्य जो पृथ्वी और सूर्य की सापेक्षिक स्थिति है, जिसको हमने निरपेक्ष कारण बताया, तो इसमें यह देखा गया कि 40 डिग्री उत्तरी अक्षांश से कहाँ, 40 डिग्री नॉर्थ latitude and 40 degree north latitude से लेकर 40 डिग्री साउथ latitude तक, 40 डिग्री साउथ latitude तक देखा जाए तो जो इंसुलेशन है, सूर्यातप की मात्रा, जो सूर्य सौरिक विकिरण से प्राप्त होने वाली तापमान की मात्रा है पार्थिव विकिरण से ज़्यादा है, यानी टेरेस्ट्रियल रेडिएशन से ज़्यादा है। जो 40 डिग्री अगर का क्षेत्र हम ले रहे हैं ये भाग, तो यहाँ पर क्या हो गया, incoming solar radiation greater than outgoing terrestrial radiation. कहने का तात्पर्य ये हुआ कि जो आने वाला सौरिक विकिरण है उसकी मात्रा जाने वाले पार्थिव विकिरण से क्या हो गया, ज़्यादा है। कहने का मतलब अगर इसको हम समझाने या समझने की कोशिश किया जाए <coughs> सॉरी, तो स्थिति ये है, यहाँ पर अगर हम बात करते हैं तो यहाँ देखें solar radiation greater than terrestrial radiation. कहने का तात्पर्य ये हुआ कि सौरिक विकिरण की मात्रा पार्थिव विकिरण से ज़्यादा है, तो यहाँ पर जो ऊष्मा या एनर्जी क्या होगी, सरप्लस होगी। तो यहाँ पर स्थिति क्या होगी कि तापमान यहाँ ज़्यादा होगा, यहाँ तापमान क्या होगा, ज़्यादा होगा। इस कारण इस क्षेत्र को नाम क्या दिया गया, ट्रॉपिकल जोन। ये पूरा का पूरा क्या है, ट्रॉपिकल जोन है। यहाँ पर तापमान क्या होगा, सरप्लस होगा, ऊष्मा आधिक्य होगा, तापमान आधिक्य होगा, टेम्परेचर क्या होगा, सरप्लस, ये भाग गर्म होंगे। लेकिन जैसे 40 अंश उत्तरी अक्षांश से उत्तर की ओर जाते हैं और 40 अंश दक्षिणी अक्षांश से दक्षिण की ओर जाते हैं, तो ये परिस्थिति बदल जाती है। ये परिस्थिति क्यों बदली, सूर्य और पृथ्वी की सापेक्षिक स्थिति के कारण। जैसा कि बताया कि सूर्य की किरणें 23 डिग्री, साढ़े तेईस डिग्री यानी 23 एंड हाफ डिग्री नॉर्थ तक और 23 एंड हाफ डिग्री कहाँ तक, साउथ तक ही सीधी चमकती हैं। कर्क रेखा और मकर रेखा, जब कर्क रेखा पर पहुंचती है तो कर्क संक्रांति कहते हैं, क्या कहते हैं, कैंसर सोल्स्टिस, और जब मकर रेखा पर आती है तो मकर संक्रांति कहते हैं, जो क्रमशः 21 जून और 22 दिसंबर को संपादित होती है। तो इधर ताप सूर्यातप की मात्रा कम हो गई, किरणों का झुकाव ज़्यादा होता है, उनका इंक्लाइनेशन ज़्यादा हो जाता है, तो तापमान उतना ज़्यादा नहीं आता है। तो 40 डिग्री दोनों ही गोलार्धों में 40 डिग्री से ध्रुवों की ओर बढ़ने पर, अगर इनकी हम बात कर रहे हैं, यहाँ पर अगर हम बात कर रहे हैं यहाँ पर, तो यहाँ पर तापमान की मात्रा कम हो जाएगी। यहाँ इसलिए हो जाएगी कि यहाँ पर अगर हम देखते हैं solar radiation lesser than terrestrial radiation, कहने का मतलब कि यहाँ पर टेरेस्ट्रियल रेडिएशन ज़्यादा हो गया, जब पार्थिव विकिरण ज़्यादा होगा, टेरेस्ट्रियल रेडिएशन ज़्यादा होगा, तो ये भाग शीतल होंगे। यही कारण है कि उच्च अक्षांशों में शीतलता भूसतह पर क्या होती है, ज़्यादा होती है, और ऊपर तक, ऊपर बोले तो उत्तरी ध्रुव तक पहुंचते पहुंचते वहाँ क्या हो जाता है, पूरी तरह से स्नो कवर क्षेत्र हो जाते हैं। तो ये तापमान की परिस्थिति है। तो सामान्य रूप से हमने क्या देखा, सामान्य रूप से ये देखा कि अगर इसको हम इस तरह से देखने की कोशिश करें कि विषुवत रेखा से ध्रुवों तक जाते हैं 90 डिग्री तक, तो यहाँ पर समान रूप से तापमान क्या हो रहा है, कम हो रहा है। Temperature क्या होगा, कम होगा। अब देखो, जो यहाँ पर एक सूचना मैं आपको देना चाह रहा हूँ, जो टॉपिक मैं आपको करवा रहा हूँ, ये टॉपिक यूपीएससी यानी आईएएस के एग्जाम्स के साथ साथ स्टेट पीएससी और अदर एग्जामिनेशन जो भी वन डे एग्जाम आप देते हो सबके लिए बहुत ज़्यादा फ्रूटफुल है। और ये रिटन टाइप क्वेश्चन के साथ साथ जो ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चंस आएंगे, जितना यहाँ पर पॉइंट्स अभी हम यहाँ प्रदर्शित कर देंगे, आपके सामने इंट्रोड्यूस कर देंगे, अगर उन पॉइंट्स को अगर बहुत अच्छी तरह से आप रख कर प्रैक्टिस कर जाते हो रिटर्न के लिए, तो मुख्य परीक्षा में क्या हो गया, मेन एग्जामिनेशन में रिटर्न कैपेसिटी आपकी क्या होगी, पूरी तरह से बनी रहेगी। और जिन जिन बिंदुओं पर चर्चा करेंगे, तथ्यों पर अर्थात फैक्ट को दिमाग में रख ले रहे हैं, तो वनडे एग्जाम होते हैं या प्रारंभिक परीक्षा में जो multiple choice type of questions आते हैं, एक भी क्वेश्चन बाहर का नहीं आएगा। कोई कमीशन हो, कोई बोर्ड हो, अगर इस टॉपिक से क्वेश्चन बनाने की कोशिश करेगा तो चाहे वो कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन हो या फैक्चुअल क्वेश्चन हो, कोई क्वेश्चन बाहर नहीं जाएगा। तो ध्यान रखें। तो यहाँ पर ये तापमान की स्थिति क्या होगी कि ध्रुवों की ओर जाकर सामान्य रूप से देखा गया कि क्या हो रही है, कम हो रही है, लेकिन ऐसा नहीं है। अगर हम इसका बीच सापेक्ष देखें तो यहाँ कम है, थोड़ा यहाँ ज़्यादा होगा, फिर ऐसे कम ज़्यादा ऐसे होता चला जाएगा, लेकिन समान रूप से कम है। तो ये जो ग्राफ है इसको इम्पैक्ट, इस पर इम्पैक्ट किसका पड़ेगा, क्या कारण है, तो बहुत से कारण है, जैसे जल स्थल की उपस्थिति, पर्वतों की उपस्थिति, भूगर्भिक संरचना, तो अनेक कारण इसको क्या करते हैं, प्रभावित करते हैं। तो इन कारकों को ध्यान में रखते हुए जो सूर्य और पृथ्वी के मध्य की सापेक्षिक स्थिति है, पृथ्वी के ऊपर कॉन्टिनेंट एंड ओशन की स्थिति है, पृथ्वी के ऊपर जो टोपोग्राफिकल एंड लैंडस्केप जो है, स्थलाकृतियां हैं, मानव बसाव भी है, सब कुछ कारण क्या करता है, इसको प्रभावित करता है। जैसे मानव बसाव को अब लिया गया, वर्तमान में अगर हम आधुनिक जलवायु विज्ञान की बात करते हैं, जिसको सिनॉप्टिक climatology कहा जाता है, तो मानव बस्तियों को भी लिया जा रहा है। आपको पता है कि जहां मानव की बस्तियां सघन होती हैं वहां तापमान ज़्यादा होता है, और जैसे रिमोट एरिया में जाएंगे उसी समय तापमान हम क्या करें पाएंगे, कम पाएंगे। तो इसके पीछे कई कारक है। जब हम कभी सिनॉप्टिक climatology पर आपसे बात करेंगे, अप्लाइड climatology पर बात करेंगे, तो बहुत अच्छा लगेगा आपको, मज़ा भी आ जाएगा, क्योंकि वो जो तथ्य आएंगे वो करंट आएंगे और आसपास के प्रवृत्तियों को हम समाहित करते हुए आपको समझाने की कोशिश करेंगे। अब देखो, जो ये प्रवृत्ति है, इस प्रवृत्ति को ध्यान में रखते हुए अनेक प्रकार के अनेक विद्वानों ने इस पर अपनी अपनी संकल्पनाएं प्रस्तुत की, अपने अपने तथ्यों को प्रस्तुत किया। तो जब हम भौगोलिक इतिहास की बात करते हैं, ज्योग्राफिकल हिस्ट्री की बात करते हैं, जिसको कहा जाता है ज्योग्राफिकल थॉट, भौगोलिक विचारधारा, तो जैसे जैसे विचारधाराएं आगे बढ़ी, तो अगर भौगोलिक इतिहास की बात करते हैं तो ग्रीक स्कूल ऑफ थॉट सबसे पहले आता है। कहने का मतलब यूनानी भौगोलिक विचारधारा सबसे पहले आती है। तो यूनानी विद्वानों ने सदियों पूर्व संपूर्ण पृथ्वी को देखा जाए तो तीन जोन बताया, tropical, temperate and frigid zone. लेकिन संपूर्ण पृथ्वी को देखा गया इस आधार पर पांच भागों में बांटा गया और ये प्रवृत्ति चलती रही। लेकिन जैसे जैसे भूगोल का विकास होता चला गया, जलवायु के विषय में काफ़ी लोग आकर्षित होते चले गए। तो एक विद्वान थे जी <clears throat> ए जी सुपान, उन्होंने क्या किया कि इसको पांच भागों में, कहने का मतलब कि एक अलग से जो tropical, temperate and frigid zone Greek विद्वानों ने दिया था, उसकी जगह इन्होंने क्या किया, tropical, sub tropical, temperate and frigid zone की बात की। लेकिन जैसे जैसे हम आगे बढ़ते चले गए, 1950 के दशक के बाद मात्रात्मक क्रांति का आगाज हुआ और विज्ञान और प्रौद्योगिकी का विकास हुआ। और विज्ञान और प्रौद्योगिकी के अंतर्गत जब मात्रात्मक क्रांति की बात करते हैं, क्वांटिटिव रेवोल्यूशन में क्या हुआ, स्पेशियल टेक्नोलॉजी आ गई। कहने का मतलब स्थानिक प्रौद्योगिकी आ गई, जिसको हम स्पेशल इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी कहते हैं, जिसका मूल आधार कंप्यूटर और सैटेलाइट है। तो उसके आधार पर संपूर्ण विश्व में जब देखा गया तो तापमान में जो वेरिएशन था, अनेक कारकों को समाहित करते हुए पूरे पृथ्वी को कम सात जोन में विभाजित किया गया। लेकिन अगर हम देखने की कोशिश करते हैं दोनों गोलार्धों में तो चौ तेरह जोन हमें दिखाई देंगे, जिसको हम डायग्राम के के माध्यम से आपके सामने प्रस्तुत करने जा रहे हैं और उनकी मूलभूत विशेषताओं पर बात करेंगे। तो सबसे पहले हम बात करने जा रहे हैं आपके लिए, देखें ये, ये जो जोन है, थोड़ा बड़ा मैं कर दूं, ये टेम्परेट टेम्परेचर जोन्स हैं, ये ग्रीक विद्वानों के द्वारा दिया गया। तो ग्रीक विद्वानों ने सदियों पूर्व ये जो स्वरूप दिया गया। लगभग 500 से 700 ईसा पूर्व के जो विद्वान थे ग्रीक भूगोलवेत्ता यानी ज्योग्राफर, उन्होंने दिया क्या किया, तीन भाग। ये पूरा का पूरा ट्रॉपिकल जोन है अर्थात उष्णकटिबंध, और ये जो ब्लू कलर से देख रहे हैं दोनों तरफ टेम्परेट जोन है और फ्रिज जोन यानी शीत प्रदेश है। तो दोनों गोलार्ध में अगर हम बात करते हैं तो साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश से लेकर साढ़े तेईस डिग्री दक्षिणी अक्षांश के मध्य का जो भाग है, जो अपेक्षाकृत अधिक तापमान वाला क्षेत्र है, उसको ग्रीक विद्वानों ने नाम क्या दिया, ट्रॉपिकल जोन अर्थात उष्णकटिबंध। कहां से? From 23 and half north latitude to 23 and half south latitude के मध्य वाला जो भाग है वो क्या है, ट्रॉपिकल जोन है। किसने बताया? ग्रीक विद्वानों ने। अमूमन इसको हम मानते भी हैं। उसी तरह से दोनों गोलार्धों में साढ़े तेईस से साढ़े छियासठ के मध्य, साढ़े तेईस से साढ़े छियासठ के मध्य का जो जोन है उसको नाम दिया इन्होंने शीतोष्ण। थोड़ा शीत और उष्ण है तो शीतोष्ण कटिबंध अर्थात टेम्परेट जोन। कितना दोनों गोलार्धों में कितना, 23 एंड हाफ से लेकर 66 एंड हाफ के मध्य का जो पार्ट है इन बोथ हेमिस्फीयर, उसको नाम क्या दिया गया, टेम्परेट जोन। उसके बाद साढ़े छियासठ से लेकर ध्रुवों तक, दोनों तक, साढ़े छियासठ से लेकर उत्तरी ध्रुव के मध्य और साढ़े छियासठ से लेकर दक्षिणी ध्रुव के मध्य, यानी 66 एंड हाफ से लेकर साउथ पोल तक एंड 66 एंड हाफ से लेकर नॉर्थ पोल के मध्य के जोन को नाम क्या दिया, फ्रिज्ड जोन। फ्रिज्ड बोले तो शीत प्रदेश। तो ये कौन सा वर्गीकरण दिया गया, ग्रीक स्कूल ऑफ थॉट का है। कहने का मतलब कि जो यूनानी भौगोलिक विचारधारा के से लोग संबंधित थे उन लोगों ने दिया, लेकिन बाद में सुपान ने क्या किया, इसमें परिवर्तन किया। सुपान ने क्या किया, इसमें परिवर्तन किया। तो ये परिवर्तन किसका है, एजी सुपान, जो ऑस्ट्रिया के महान जलवायु वैज्ञानिक थे, मेट्रोलॉजिस्ट थे, क्लाइमेटोलॉजिस्ट थे, जिसका नाम था AG Zupan, temperature of zone. तो एजी सुपान, एजी सुपान ने क्या चेंज किया, देखें ट्रॉपिकल जोन सेम साढ़े तेईस से उत्तर से लेकर साढ़े तेईस दक्षिण के मध्य। इसके बाद सब ट्रॉपिकल उपोष्ण कटिबंध साढ़े तेईस से लेकर पैंतालीस के मध्य, कितना बताया, साढ़े तेईस से लेकर पैंतालीस के मध्य, ट्वेंटी थ्री एंड हाफ से लेकर फोर्टी फाइव डिग्री latitude के मध्य, कहाँ, दोनों गोलार्धों में। इसके बाद टेम्परेट जोन को कितना बताया, फोर्टी फाइव से लेकर सिक्सटी सिक्स एंड हाफ तक, दोनों गोलार्ध में फोर्टी फाइव से लेकर सिक्सटी सिक्स एंड हाफ तक, कहाँ तक, टेम्परेट जोन। इसके बाद फ्रीज जोन में क्या बताया, सिक्सटी सिक्स से लेकर सेम ध्रुवों तक, दोनों भागों में, उत्तरी ध्रुव और दक्षिणी ध्रुव। लेकिन जैसे कहा कि जब स्पेशल इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का दौर आया, विज्ञान और प्रौद्योगिकी का इंट्रोडक्शन किया गया climatology में, तो कुछ दूसरा ही स्वरूप हमारे पास आया, और वह स्वरूप क्या है, वही क्या है, मान्य वर्तमान में और हर किताब में नहीं दिया गया है, तो ध्यान रखें। देखें ये ये थोड़ा सा आप देख लें, कई जगह कंफ्यूजन होता है तो हिंदी और इंग्लिश दोनों में मैंने लिख दिया। तो यहाँ पर रीजनल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ temperature, ये ताप regional distribution of temperature of the globe होना चाहिए, यानी भूमंडल के तापमान का क्षेत्रीय वितरण। तो ये क्षेत्रीय वितरण है और इसमें सात हैं। पहला क्या है? Equatorial region, intertropical region, tropical region, sub tropical region, temperate region, tundra region and polar region. तो सात इधर और सात इधर, तो कितने होने चाहिए? चौदह। लेकिन एक कॉमन इक्वेटोरियल रीजन विषुवत रेखीय प्रदेश क्या है? कॉमन है, तो तेरह सेक्शन क्या आ जाएंगे? तेरह। और कटिबंध उस तरह से देखा जाए तो सेवन आ गए, दोनों गोलार्धों में सात सात, लेकिन एक क्या हुआ? कॉमन हो गया। क्लियर? अब एक एक पर हम बात करेंगे। सबसे पहले मैं बात करने वाला हूं आपसे, देखें इक्वेटोरियल जोन। इक्वेटोरियल जोन की अगर हम बात करते हैं, अर्थात विषुवत रेखीय प्रदेश, तो ये प्रदेश, अब जो बातें आपको यहां पर मैं चर्चा कर रहा हूं उसको ध्यान रखना। अगर इन तथ्यों को ध्यान रखोगे तो इससे कई फैक्ट आप कर सकते हो। एक तो जलवायु की स्थिति, इसके बाद इकोलॉजी एंड इकोसिस्टम की स्थिति, फ्लोरा फोना की स्थिति और सामाजिक सांस्कृतिक विकास की स्थिति, सब कुछ आप यदि किसी क्षेत्र विशेष की जलवायु की मूल आवृत्ति को और उसकी तीव्रता को और फ्रीक्वेंसी इंटेंसिटी और उसके नेचर को समझते हो तो वहाँ के हर प्रवृत्ति को आप, हर प्रवृत्ति पर आप एक तरह से भविष्यवाणी कर सकते हो। कहने का मतलब, क्योंकि जलवायु ही सब, जलवायु एक ऐसा प्राकृतिक तत्व है जो मानव की प्रवृत्ति के साथ साथ हर तरह की परिस्थिति, सामाजिक, सांस्कृतिक, आर्थिक प्रवृत्ति के साथ साथ मानसिक एवं परंपराओं को भी नियंत्रित करती है। तो सबसे पहले हम बात करने वाले हैं आपसे इक्वेटोरियल जोन। तो जब इक्वेटोरियल जोन पर मैं बात करता हूं तो देखिए इक्वेटोरियल जोन या इक्वेटोरियल रीजन, विषुवत रेखीय प्रदेश, तो यह वह प्रदेश है जिसका अगर हम विस्तार देखें सैद्धांतिक रूप से तो विषुवत रेखा के दोनों ओर यानी उत्तरी गोलार्ध और दक्षिणी गोलार्ध में पाँच पाँच डिग्री तक है, फाइव फाइव डिग्री तक है दोनों गोलार्धों में। अर्थात यह प्रदेश, यह जलवायु प्रदेश विषुवत रेखा के दोनों ओर अर्थात उत्तरी और दक्षिणी गोलार्ध में पाँच पाँच डिग्री अक्षांश तक, अंश अक्षांश तक विस्तृत है आदर्श में, ले आदर्शतः। लेकिन सूर्य के उत्तरायण और दक्षिणायन होने की स्थिति में इसका विचलन होता है। ये जो रेड कलर का आप देख रहे हो ये जो रेड कलर आप देख रहे हो ये पाँच से पाँच डिग्री आपको दिख रहा है, पाँच से पाँच डिग्री तो दिख रहा है, लेकिन जब सूर्य उत्तरायण और दक्षिणायन होता है तो इसमें विचलन होता है। जब विचलन होता है, ये भाग जो है, कहने का तात्पर्य ये हुआ कि अगर ये पार्ट जो है विचलित होता है, ऊपर नीचे जाता है, कौन सा ये, तो इसको नाम दिया जाता है, टर्म याद रखना I T C Z, I T C Z, inter tropical convergence zone. और यह उत्तरायण की स्थिति में 25 डिग्री उत्तर की ओर और इतना ही दक्षिण की ओर खिसक जाता है और इस खिसकाव के कारण क्षेत्र विशेष की जलवायु में विचलन होता है। जैसे मानसून के दौरान यह पूरा का पूरा क्षेत्र जो होता है महान मैदान के ऊपर होता है। ये कैसे होता है, जब मानसून कभी आपको कराएंगे तो बहुत अच्छी तरह से आपको समझा देंगे। तो ये पूरा का पूरा क्षेत्र है, अगर हम मैप में बात करें तो मैप वाला अगर क्षेत्र हम लेने की कोशिश करते हैं तो ये, ये पूरा का पूरा क्षेत्र क्या है, इक्वेटोरियल रीजन है। और इक्वेटोरियल रीजन क्या होता है, ये सैद्धांतिक रूप से वितरण बताया गया, लेकिन जैसे सूर्य का उत्तरायण या दक्षिणायन होता है तो भारत के संदर्भ में देखा जाए तो ऐसे ही आ जाता है। यहाँ भी क्या होगा, ये ऐसे हो जाता है सूर्य के उत्तरायण दक्षिणायन के समय, इसीलिए इसको नाम क्या दिया गया, इंटरट्रॉपिकल जोन। अब इन क्षेत्रों में क्या होता है, देखो जब हम बात करते हैं ये पूरा का पूरा क्षेत्र आपके पास आ गया। अब इसकी अगर हम बात करते हैं तो इक्वेटोरियल जोन पाँच से पाँच डिग्री तक यह वह क्षेत्र है जहां पर दैनिक तापांतर और वार्षिक तापांतर न्यूनतम होता है या नगण्य होता है। कहने का मतलब कि वर्ष भर एक समान मौसम होता है, दिन और रात के तापमान में कोई अंतर नहीं होता है। और इस अगर आपके पास क्वेश्चन पूछा जाए तो ये दिमाग में आप रखें कि यह एक ऐसा क्लाइमेटिक जोन है, एक ऐसा जलवायु प्रदेश है जहां पर शीत ऋतु नहीं होता है। ध्यान रखेंगे, यहाँ शीत ऋतु नहीं होता है और वार्षिक और दैनिक तापांतर अति न्यून होता है। यह पूरा क्षेत्र वर्ष भर उष्णता आर्द्रता से प्रभावित रहता है और यहाँ विश्व की अधिकतम वर्षा अंकित की जाती है। प्रतिदिन यहाँ दोपहर के बाद संवहनी वर्षा के संदर्भ में एक बार आपसे मेरी बात भी हुई थी कि यहाँ पर प्रतिदिन दोपहर के बाद संवहनी वर्षा होती है, संवहनी धाराएं चलती हैं। तीव्र दुधोष्म तापमान परिवर्तन के कारण कपासी वर्षा बादलों का निर्माण हो, निर्माण होता है, क्यूमुलस क्लाउड निर्मित होते हैं और ये गरज और चमक के साथ प्रतिदिन दोपहर के बाद घंटे से दो घंटे बारिश करते हैं और वह भी बारिश मूसलाधार होती है। और इस क्षेत्र में जो वर्षा का औसत है वह 200 सेंटीमीटर से अधिक है। तो इस क्षेत्र में विश्व की अधिकतम वर्षा अंकित की जाती है। अगर आपसे कोई प्रश्न पूछे कि कहाँ पर शीत ऋतु नहीं होती तो इक्वेटोरियल जोन में, कहाँ अधिकतम वर्षा होती है तो इक्वेटोरियल जोन में, कहाँ पर तापमान में विचलन नहीं देखा जाता है। तो इक्वेटोरियल जोन पर कहने का मतलब यहाँ तापमान प्रवणता अति न्यून होती है, दैनिक और वार्षिक दोनों ध्यान रखेंगे। इसके बाद दूसरा जोन है हमारा, दूसरा जोन है इंटरट्रॉपिकल रीजन, अर्थात अंतर उष्णकटिबंधीय क्षेत्र। तो आदर्शतः यह जोन दोनों गोलार्धों में 5 से 12 डिग्री अक्षांश के मध्य विस्तृत है। कितना? 5 टू 12 डिग्री latitude के मध्य दोनों गोलार्धों में, जो ग्रीन कलर के आप देख रहे हो। अब ये जो अगर यहाँ की अगर हम बात करते हैं इंटरट्रॉपिकल रीजन की, अंतर उष्णकटिबंध, अंतरा उष्णकटिबंधीय प्रदेश की, तो यहाँ पर जो जलवायु परिघटनाएं, मौसमी घटनाएं, परिघटनाएं हैं जो कि इक्वेटोरियल रीजन से मिलती जुलती हैं, लगभग उतनी ही वर्षा हो जाती है। उसी तरह से यहाँ सघन जल भी है, जंगल है, कहने का मतलब रेन फॉरेस्ट है। जैसे कि विषुवत रेखीय प्रदेश क्षेत्र में रेन फॉरेस्ट कौन कौन है? अमेजन है, गिनी का तट है, सब कुछ, जहाँ की विश्व के अधिकतम सघन बायोडायवर्सिटी भी देखी जाती है। तो लगभग ये व्यवस्था वैसे ही है, लेकिन यहाँ पर अब मौसम परिवर्तन का आभास होने लगता है। तो कई बार क्वेश्चन पूछा गया कि मौसम परिवर्तन का आभास कहाँ होता है, तो अंतरा उष्णकटिबंधीय क्षेत्र में। कहाँ पर? अंतरा उष्णकटिबंधीय क्षेत्र में। क्लियर। अब तीसरा जोन हमारे पास आ गया, उष्णकटिबंधीय प्रदेश, ट्रॉपिकल जोन, जिसका विस्तार दोनों गोलार्धों में हम देख रहे हैं, जिसका विस्तार दोनों गोलार्धों में कहाँ पर है? 12 से 25 degree, 12 to 25 degree latitude in both hemisphere. Expansion of tropical zone in both hemisphere from 12 to 25 degree latitude. और ये वह क्षेत्र है जिसको नाम दिया गया ट्रॉपिकल उष्णकटिबंध। तो इस कटिबंध की सबसे बड़ी विशेषता यहाँ ये है कि यहाँ सबसे ज़्यादा तापमान अंकित किया जाता है, दिन का तापमान सर्वोच्च होता है विश्व में। और यहाँ पर कारण ये है कि वर्षण की अपेक्षा वाष्पीकरण ज़्यादा होता है, इवेपोरेशन ग्रेटर देन प्रेसिपिटेशन। तो इस क्षेत्र में वर्षा ज़्यादा होती है, वर्षा से ज़्यादा क्या होता है? वाष्पीकरण होता है। तो ये ब्लैक कलर वाला क्षेत्र क्या होता है? शुष्क बना रहता है। और यहीं पर इसी क्षेत्र में सामान्यतः मध्यवर्ती और पश्चिमी भाग में विश्व के रेगिस्तान विकसित हुए हैं। क्या विकसित हुए हैं? डेजर्ट। और डेजर्ट विकसित होने का एक मौलिक कारण यह भी है और अन्य कारण भी है। तो यहाँ वर्षण की अपेक्षा वाष्पीकरण ज़्यादा होता है और यहाँ विश्व का अधिकतम तापमान अंकित किया जाता है। अगर तापमान की बात करें तो आप नोट करते चलें। अब तक का अगर ट्रॉपिकल जोन में हम बात करते हैं तो ट्रॉपिकल जोन ये वाला क्षेत्र है, ट्रॉपिकल जोन की अगर हम बात करते हैं तो पूरा का पूरा ये क्षेत्र आपको प्रतीकात्मक रूप से समझाते चल रहा हूँ, ये ये वाले क्षेत्र है पूरा, ये ट्रॉपिकल जोन। तो मैप पर उत्तरी गोलार्ध में दिखाएंगे और यहाँ विश्व के अधिकतम रेगिस्तान है, आपको पता है। यहाँ पर मुजावे सुननर रेगिस्तान, यहाँ पर आ गए ग्रेट सहारा रेगिस्तान, इसके बाद अरब का रेगिस्तान, ईरान का रेगिस्तान, अपना थार का रेगिस्तान, ये सब आ जाते हैं। अगर दक्षिणी गोलार्ध में जाते हैं तो आटाकामा का रेगिस्तान, कालाहारी का रेगिस्तान और यहाँ पर आ जाता है ग्रेट ऑस्ट्रेलियन डेजर्ट। तो यहाँ पर क्या हुआ, वर्षण की अपेक्षा क्या होता है, अधिक क्या होता है, वाष्पीकरण। तो यहाँ शुष्कता बनी रहती है और यहाँ पर विश्व के अधिकतम तापमान अंकित किए जा चुके हैं। तो जब ट्रॉपिकल जोन की हम बात करते हैं कि कहाँ कहाँ तापमान अंकित किया गया, तो जो रिकॉर्ड है सबसे पहले लीबिया, लीबिया के नगर अल अजीज में, अल अजीज ध्यान रखेंगे, या अल अजीजिया भी बोलते हैं इसको, अब तक का अल अजीज अब तक का मैक्सिमम तापमान जो किताबों में दिया है, नवीनतम सूचना कुछ और है लेकिन हमें किताबों का भी अनुसरण करना है। अंठावन डिग्री टेम्परेचर दिन का अंकित किया गया, कहाँ पर, लीबिया के नगर अल्जीजिया में। इसके बाद या अल अजीजिया में। इसके बाद संयुक्त राज्य अमेरिका की डेथ वैली में, मृत घाटी में, डेथ वैली कहाँ पर, यूएसए में लगभग संतावन डिग्री सेंटीग्रेड। और इसी तरह से पाकिस्तान के जैकोबाबाद में, जैकोबाबाद कहाँ पर, अपने पड़ोस में पाकिस्तान के पास है, यहाँ भी लगभग संतावन डिग्री तापमान अंकित किया गया। तो कई बार फैक्ट पूछे गए और इसको समाहित करके लिख भी सकते हैं कि सबसे ज़्यादा तापमान जो मान्य है अंठावन डिग्री सेंटीग्रेड लीबिया के नगर या जो एक स्थान है अल अजीज या अल अजीजिया में अंठावन degree centigrade, Death Valley USA में संतावन डिग्री सेंटीग्रेड और जैकोबाबाद पाकिस्तान में भी संतावन डिग्री सेंटीग्रेड। लेकिन ये किताबों में दिया गया है तो किताबों का अनुसरण करना परीक्षा के पॉइंट ऑफ व्यू से यानी प्रतियोगी परीक्षा के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत, कहने का मतलब कि करना हमारी मजबूरी है। लेकिन आधुनिक सूचनाओं के अनुसार, आधुनिक सूचना के अनुसार अगर हम बात करते हैं तो ईरान, ईरान के रेगिस्तान, रेगिस्तान दस्त ए लूत में, किसमें, दस्त ई लूत में 2005 में, दस्त ई लूत में 2005 में अमेरिकी विद्वानों ने 75 डिग्री सेंटीग्रेड तापमान अंकित किया है, लेकिन अभी इस पर विवाद है। कहाँ पर? ईरान के रेगिस्तान दस्त लूत के किसी किसी जगह पर 75 डिग्री सेंटीग्रेड तक तापमान अंकित किया गया, लेकिन इस सूचना में विवाद है। लेकिन नवीनतम सूचना में पूछा जाए तो इसकी, इसका नाम देंगे। अब इन क्षेत्रों में देखो, जब शुष्क जलवायु है तो बेसिकली मध्यवर्ती और पश्चिमी भाग में रेगिस्तान पाया जाता है और इसके पूर्वी भाग में क्या होती है, मानसूनी जलवायु आ जाती है, तो वहाँ पर रेगिस्तान नहीं है। तो ये temperature जोन की हम बात करें तो ये temperature जोन दोनों गोलार्धों में कहाँ पर 12 से 25 डिग्री अक्षांश के मध्य है। तो यहाँ की परिस्थितियाँ, अनेक परिस्थितियाँ इस जलवायु को क्या करती है या इस पूरे रीजन को नियंत्रित करती है। क्लियर? तो अधिकतम तापमान कहाँ कहाँ अंकित किया गया, तो ये अधिकतम तापमान है। इसी तरह से एक क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है कि कहाँ पर अधिकतम औसत तापमान अंकित किया गया है, तो अधिकतम औसत तापमान, मैक्सिमम एवरेज temperature, इंग्लिश में भी लिखते जाना आप लोग, अधिकतम औसत तापमान, औसत ताप कहाँ अंकित किया गया, तो ये एक जगह है डलोल। क्या नाम है? डलोल। डलोल कहाँ पर? इथोपिया में, अफ्रीका का देश इथोपिया में, इथोपिया के डलोल में अधिकतम औसत तापमान अंकित किया गया 34 डिग्री सेंटीग्रेड से ऊपर। औसत तापमान, दिन रात नहीं, पूरा औसत तापमान। तो ये कुछ फैक्ट है, तो फैक्ट को भी दिमाग में आप रखते चलेंगे। तो ये तीसरा बेल्ट हमारा हो गया। इसके बाद अगर हम बात करते हैं ट्रॉपिकल जोन के बाद सब ट्रॉपिकल, तो जब सब ट्रॉपिकल जोन दोनों गोलार्धों में 25 से 45 अक्षांश के मध्य है। कहाँ से? 25 से 45 अक्षांश के मध्य जो हम देख रहे हैं ये येलो कलर उपोष्ण कटिबंध, इंग्लिश में क्या लिखा हमने? सब ट्रॉपिकल जोन। इस तरह से क्या हुआ? उपोष्ण कटिबंध। तो उपोष्ण कटिबंध का विस्तार दोनों गोलार्धों में क्या देख रहे हैं? 25 से 45 डिग्री अक्षांश के मध्य, 25 टू 45 डिग्री latitude के मध्य पाया जाएगा। यहाँ पर तापमान थोड़ा नॉर्मल होता है और यहाँ जो जलवायु पाई जाती है इसको कहा जाता है विश्व की सबसे स्थिर जलवायु है। यहाँ पर कहा जाता है जीवन बसर के लिए सबसे अच्छा है, न तो ज़्यादा गर्मी न तो ज़्यादा ठंडा। तो कभी मन हो कि बसने का तो सब ट्रॉपिकल जोन में बस जाएं या टेम्परेट जोन में। यहाँ बताया जाता है कि जो सबसे अधिक तापमान है, अगर यहाँ हम बात करें सब ट्रॉपिकल जोन की, अगर हम बात कर लें तो यहाँ पर स्थिति अगर आ जाती है तो ये वाले क्षेत्र आ जाएंगे, ये ये क्षेत्र आ जाएंगे सब ट्रॉपिकल जोन वाले, जैसे कि भूमध्य सागर, मेडिटेरियन सागर के चारों ओर का क्षेत्र, जैसे कि अफ्रीका का तटीय भाग, उत्तरी अफ्रीका का तटीय भाग, इसराइल हो गया, फिर इसके बाद स्पेन, इटली, ये सब आ जाते हैं। तो यहाँ पर अधिकतम तापमान जो ऑन रिकॉर्ड है चौंतीस डिग्री, यानी सबसे गर्म महीने के सबसे अधिक तापमान कितना हुआ? 34 डिग्री सेंटीग्रेड। और शीत ऋतु में 5 से 9 डिग्री होता है, लेकिन कभी-कभी क्या होता है 0 डिग्री तक पहुंच जाता है। और इस क्षेत्र में कहा जाए कि ये जो जलवायु है, ये जो ट्रॉपिकल सब ट्रॉपिकल रीजन है, सब ट्रॉपिकल रीजन, यहाँ विशेष प्रकार की कृषि होती है। यहाँ पर खूब सिट्रस फ्रूट पाए जाते हैं। यानी कहने का मतलब कि जो रसेदार फल है, जैसे नींबू है, नारंगी है, नारंगी बोले तो ऑरेंज है, माल्टा है, अंगूर है, खूब उत्पादन किया जाता है जैतून वगैरह का। तो यहाँ की जलवायु को ही कहते हैं मेडिटेरियन टाइप क्लाइमेट। और यहाँ पर चूंकि रसेदार फल है, रसेदार फल हैं और रहने के लिए उचित जलवायु है, तो यहाँ पर फ्रूट इंडस्ट्री के साथ साथ वाइन इंडस्ट्री, शराब उद्योग क्या है, विकसित अवस्था में। ध्यान रखेंगे, कभी आपको जलवायु वर्गीकरण कराएंगे तो वहां भी इस तथ्यों को लेकर हम आएंगे। क्लियर। अब इसके बाद है टेम्परेट जोन। टेम्परेट जोन अर्थात शीतोष्ण कटिबंध। जब शीतोष्ण कटिबंध की बात करते हैं तो शीत और उष्ण, यहाँ पर थोड़ी शीतलता बढ़ेगी। तो शीतोष्ण कटिबंध का विस्तार दोनों गोलार्धों में 45 टू 66 एंड हाफ डिग्री के मध्य, कहने का मतलब 45 से साढ़े छियासठ डिग्री के मध्य का जो क्षेत्र है जलवायु की दृष्टि से उसको नाम किया दिया गया टेम्परेट जोन। टेम्परेट जोन शीतोष्ण कटिबंध। इस जोन की विशेषता क्या है? इस जोन की विशेषता ये है कि यहाँ पर जो तापमान है 20 से 22 डिग्री सेंटीग्रेड होता है ग्रीष्म ऋतु में। जलवायु परिवर्तन की प्रवृत्ति में तो ये परिवर्तित हो रहा है, लेकिन जो कहा गया प्राकृतिक रूप से कि ग्रीष्म ऋतु में तापमान जो होता है 20 से 22 डिग्री सेंटीग्रेड और शीत ऋतु में सामान्यतः माइनस पंद्रह तक पहुंच जाता है। लेकिन कभी-कभी जो जलवायु परिवर्तन, अभी इस साल की बात करें तो इस क्षेत्र में माइनस चौंसठ डिग्री सेंटीग्रेड तक तापमान आ गया। कहां पर? टेम्परेट रीजन में। कहां पर? टेम्परेट रीजन में। तो ये वो क्षेत्र है जो बेसिकली यूरोप और उत्तरी अमेरिका के उत्तरी मध्य भाग को क्या कर रहा है, कंट्रोल कर रहा है। अगर दक्षिणी गोलार्ध में जा रहे हैं तो दक्षिणी मध्य चिली, दक्षिणी मध्य चिली और इसके साथ साथ साउथ अफ्रीका और ऑस्ट्रेलिया के दक्षिणी भाग को क्या करेगा, ये कंट्रोल करने में उस क्षेत्र में होगा, न्यूजीलैंड के आसपास। तो यहाँ पर जो तापमान है अगर देखा जाए ग्रीष्म ऋतु में 20-22 डिग्री सेंटीग्रेड और शीत ऋतु में माइनस पंद्रह से पच्चीस तो माइनस पंद्रह से माइनस पच्चीस तक तो सामान्य से होता है। लेकिन कभी-कभी ये जो परिस्थिति चल रही जलवायु परिवर्तन की, तो अभी इसी वर्ष, इसी वर्ष शीत ऋतु में दिसंबर में यहाँ माइनस चौंसठ डिग्री सेंटीग्रेड तापमान अंकित किया गया इस क्षेत्र में, रूस के कई क्षेत्रों में और कनाडा के कई क्षेत्रों में। तो यहाँ पर यहाँ की अगर देखा जाए <clears throat> तो कहा जाता है कि वार्षिक तापांतर सर्वाधिक होता है। जैसे माइनस पहुंच गया 15 या माइनस चौंसठ हो गया और फिर 20 डिग्री, तो कितना अंतर हो गया। तो यहाँ पर एनुअल जो टेम्परेचर ग्रेडियंट है वो क्या है, मैक्सिमम है कहाँ पर, टेम्परेट रीजन में। इसके बाद टुंड्रा रीजन, टुंड्रा रीजन की अगर हम बात करते हैं कार्यात्मक रूप से फंक्शनली, तो टुंड्रा रीजन की जब हम लोग बात करते हैं तो टुंड्रा रीजन की स्थिति ये है कि अगर बात करते हैं तो दक्षिणी गोलार्ध में फंक्शनली नहीं है, क्योंकि दक्षिणी गोलार्ध में यहाँ पर महासागरीय क्षेत्र है और महासागरीय क्षेत्र में जलवायु की परिस्थितियाँ हमेशा सम बनी रहती है, एक समान, तो ध्यान रखेंगे। लेकिन ये दिखाया गया है थ्योरेटिकली आपको दोनों गोलार्धों में, लेकिन जब हम फंक्शनली क्लाइमेटिक रीजन की बात करेंगे तो यहाँ पर ये नहीं, बल्कि ये कहाँ पर पाया जाएगा, नॉर्थ हेमिस्फीयर में। नॉर्थ हेमिस्फीयर में या नॉर्थ उत्तरी गोलार्ध में कहाँ साढ़े छियासठ डिग्री से लेकर ध्रुवीय क्षेत्र तक, कहाँ तक, from sixty six and half degree to polar region, polar region तक। तो यहाँ ये ऐसा क्षेत्र है जहाँ 10 महीने तक स्नो कवर होता, हिमाच्छादन रहता है। ग्रीष्म ऋतु में जब बर्फ पिघलती है तो कभी-कभी शैवाल, शैवाल बोले तो एल्गी जिसको आप काई के रूप में जानते हैं, और कुछ पुष्पी पादप उग जाते हैं या लाइकेन्स वगैरह दिखाई देते हैं। लेकिन अगर उत्तरी गोलार्ध की बात करें तो इस रीजन में जैसे कहा जाए कि ये, ये वाला क्षेत्र आ जाएगा, पूरा का पूरा ये क्षेत्र आ जाएगा, ये क्षेत्र आ जाएंगे, ये वाले क्षेत्र। तो यहाँ पर मूलतः हमें क्या दिखाई देता है कि उत्तरी गोलार्ध का न्यूनतम तापमान, अब यहाँ ध्यान रखना, उत्तरी गोलार्ध का अब तक न्यूनतम तापमान कहाँ अंकित किया गया, उत्तरी गोलार्ध का न्यूनतम तापमान वर्तमान में कहाँ अंकित किया गया, तो टुंड्रा क्षेत्र में रूस के वर्खोयानास्क में। अब यहाँ पर कई किताबों में, कई गाइडों में, मूलतः सभी मौलिक किताबों में मैंने देखा और गाइडों में देखा कि विश्व का सबसे न्यूनतम तापमान वर्खोयानास्क में दिखा दिया जाता है, लेकिन वास्तव में उत्तरी गोलार्ध का सबसे न्यूनतम तापमान है और यहाँ न्यूनतम तापमान अंकित किया गया लगभग माइनस सिक्सटी एट डिग्री सेंटीग्रेड। कितना? माइनस सिक्सटी एट डिग्री सेंटीग्रेड। कहाँ पर? वर्खोयानास्क कहाँ है? रसिया का पार्ट है, उत्तरी पूर्वी रसिया में है। कहाँ पर है? उत्तरी पूर्वी रसिया में। अगर मैप की बात करें तो यहाँ पर, मैप की अगर बात करें तो यहाँ पर है ये। दूसरे मैप में आपको मैं दिखा दे रहा हूं। अगर मैप की बात करें तो यहाँ पर क्या है, यहाँ पर वर्खोयानास्क, यहाँ तापमान माइनस सिक्सटी एट डिग्री सेंटीग्रेड, किसका भाग है ये? रसिया का। ठीक, अधिकतम तापमान वाले यहाँ है, ये क्षेत्र है, इन क्षेत्रों में, और यहाँ पर अधिकतम तापमान, तो ये क्या है? अल अजीज 58 डिग्री सेंटीग्रेड यहाँ पर, और ये क्या है? डेथ वैली है यूएसए की, यूएसए की डेथ वैली यहाँ पर लेंगे। डेथ वैली कहाँ पर? यहाँ पर, तो यहाँ पर संतावन डिग्री सेंटीग्रेड, 57 डिग्री सेंटीग्रेड। ठीक, अगर तो ये अगर आपसे पूछा जाए कि विश्व का न्यूनतम तापमान, तो हर पुस्तक में दिया वर्खोयानस्क, लेकिन ये उत्तरी गोलार्ध का है। विश्व का अधिकतम तापमान उत्तरी गोलार्ध में, न्यूनतम तापमान भी उत्तरी गोलार्ध में, लेकिन यहाँ ध्यान रखें उत्तरी गोलार्ध का अगर न्यूनतम की बात करें, विश्व का न्यूनतम तापमान दक्षिणी गोलार्ध में है। जब हम पोलर रीजन की बात करेंगे वहां हम लेंगे, तो देखें पोलर, इसके बाद क्या हो गया? पोलर रीजन। नेक्स्ट क्या आ गया? Polar region. तो पोलर रीजन में अगर बात करते तो ये क्षेत्र तो महासागर से पूरी तरह से ढका हुआ है। कहने का मतलब कुछ पार्ट पोलर रीजन में जैसे ग्रीनलैंड का आ गया, कुछ द्वीप वगैरह है, लेकिन अधिकतर क्या है? आर्कटिक ओशन के रूप में है। आर्कटिक ओशन के रूप में है तो उतना ज़्यादा विचलन नहीं देखा जाता है। लेकिन अगर दक्षिण भाग में हम जाते हैं तो ये ग्रीन कलर जो हम देख रहे हैं ये ध्रुवीय प्रदेश क्या है? अंटार्कटिका है, अंटार्कटिका। और यहाँ वर्ष भर हिमाच्छादन रहता है, और वर्ष भर हिमाच्छादन रहता है तो इतना ज़्यादा तापमान में विचलन देखा नहीं जाता है। जैसे यहाँ पर वर्ष भर उष्ण यानी ग्रीष्म ऋतु रहती है तो यहाँ पर वर्ष भर यहाँ क्या होती है, जो ये वायलेट और ग्रीन कलर आप देख रहे हैं टुंड्रा, और यहाँ पर शीत ऋतु रहती है, ध्यान रखेंगे। लेकिन विश्व का न्यूनतम तापमान यहाँ पर अंकित किया गया। यहाँ पर एक जगह है जिसका नाम है वोस्टोक, जहां माइनस एट्टी नाइन डिग्री सेंटीग्रेड तापमान अंकित किया गया। तो विश्व का न्यूनतम तापमान वर्खोयानस्क नहीं बल्कि वोस्टक है। हाँ, वो बात जिगर है, अलग है, दिगर मतलब कि अलग है कि दोनों ही भाग रूस का है। जब अंटार्कटिका का मैप आप देखोगे तो यहाँ पर जो वोस्टक क्षेत्र है, यहाँ पर रूस का अधिकार, यहाँ रिसर्च और डेवलपमेंट चल रहा है। तो जब मानचित्र देखेंगे तो वहाँ देखेंगे दोनों ही रूस में है, लेकिन एक मूल रूस में और एक कहाँ अंटार्कटिका पर वोस्टक में। तो जब बात हम करेंगे तो बात जब करेंगे तो स्थिति क्या आ जाएगी कि अधिकतम तापमान, न्यूनतम तापमान। तो न्यूनतम तापमान ये क्या है? साउथ हेमिस्फीयर का। और जब अधिक न्यूनतम तापमान की बात करेंगे तो यहाँ पर है यहाँ पर ये क्या है? वोस्टक, वोस्टक, और यह भी रसिया के अंदर है, ध्यान रखेंगे रसिया के अंदर है। और यहाँ माइनस एट्टी नाइन डिग्री सेंटीग्रेड तापमान अंकित किया जा चुका है। तो ये मौलिक जोन्स हैं और इसको कोशिश की गई कि आपको व्यवहारिक स्तर पर समझा दिया जाए, तो इस तथ्य को आप क्या करेंगे, समझने की कोशिश करेंगे। और मैं आशा करता हूं कि आपको ये अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। तो जब हमने बात की temperature जोन की, तो temperature जोन इसलिए ज़रूरी है कि temperature के आधार पर ही सारी क्रियाकलाप संचालित होता है, क्योंकि temperature से ही एनर्जी मिलती है और एनर्जी और ऊष्मा के बिना कुछ भी नहीं कर सकते हैं। तो यहाँ पर जितने भी ऊष्मा एनर्जी के स्रोत हैं, चाहे वो जैविक है या अजैविक, उसके पीछे क्या है, सौरिक विकिरण है। तो सौरिक विकिरण की मात्रा पृथ्वी के सतह पर किस प्रकार से अपने स्वरूप को प्रदर्शित करती है, उसको ध्यान में रखते हुए विद्वानों ने क्या किया, temperature जोन की बात की, जिसको हमने नाम किया दिया रीजनल एंड latitudinal temperature distribution. तो ग्रीक विद्वानों ने पांच जोन दिखाया और सोपान ने सात जोन दिखाया। कितना दिखाया? सात जोन दिखाया। आप देखें, ग्रीक विद्वानों ने पांच जोन दिखाया, वैसे तीन है लेकिन पांच आएगा, और सोपान ने क्या दिखाया, सात जोन, ठीक। लेकिन आधुनिक विज्ञान के आधार पर जो जोन प्रस्तुत किया गया वो क्या है, तेरह जोन है। सात है लेकिन तेरह हैं और नाम इनका। और आपसे जैसे कहा कि मल्टीपल चॉइस टाइप का जो क्वेश्चन है इनके विस्तार को पूछा गया, तो धीरे ध्यान रखेंगे। Equatorial region five to five, intertropical region five to twelve in both hemisphere, tropical region five twelve to twenty five in both hemisphere, and then sub tropical region twenty five to forty five in both hemisphere, temperate region forty five to sixty six and half in both hemisphere. और ठीक उसी प्रकार से tundra region sixty five to polar region कहाँ बोथ हेमिस्फीयर दोनों में दिखाएंगे। इसके बाद ध्रुवीय प्रदेश और उनकी क्या-क्या विशेषता है आपने देख लिया, जिसमें उच्च तापमान, न्यूनतम तापमान, दैनिक तापांतर, वार्षिक तापांतर और क्या-क्या प्रवृत्तियां हैं, तो ये आपको बता दिया गया। तो निश्चय ही अगर इन सेक्शन से क्वेश्चन आपके पास बनते हैं, इन सेक्शन से क्वेश्चन बनते हैं, कहने मत इस टॉपिक से कोई भी कमीशन या बोर्ड क्वेश्चन बनाता है, तो अगर इस तरह से आप कर लेंगे तो कोई भी क्वेश्चन बाहर का नहीं होगा। तो इसको अच्छी तरह से आप कर लेंगे। मैं आशा करता हूं कि ये तथ्य आपको समझ में भी आया होगा, पसंद भी होगा, और इसके माध्यम से अगर प्रतियोगी परीक्षा में क्वेश्चन पूछे गए तो आप अच्छी तरह से कर लेंगे। तो इस तरह से इसको कर लेंगे। नेक्स्ट टाइम कुछ अच्छे इसी तरह से इम्पोर्टेंट टॉपिक लेकर मैं आऊँगा। तो इस तरह से इसको अच्छी तरह से करने की कोशिश करें और अपना और अपने परिवार के साथ साथ आसपास का बहुत ख्याल रखें। Okay, thank you.